बारिश का मौसम स्टार्ट हो चुका है तो आज मैं आप सभी के लिए लेकर आ गई हूँ बिल्कुल नया क्रिस्पी पकोड़े आप बोल सकते हैं। बहुत ही बढ़िया snacks recipe है ये और इसे हमने बनाया है बचे हुए पुलाव या तहरी, आप इसे बचे हुए चावल से भी बना सकते हैं। कई बार हम अपने घर में मिक्स राइस बनाते हैं, जिसे कि पुलाव भी बोला जाता है और वो बच जाता है तो उसे हम सोचते हैं कि इसका मतलब क्या करें। तो इससे आप ये वाली रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। वैसे भी बारिश स्टार्ट हो चुका है तो ये एकदम परफेक्ट रेसिपी है और एकदम बहुत ही बढ़िया लगती है, एकदम कुरकुरे से क्रिस्पी होती है ऊपर से और अंदर से हल्के से सॉफ्ट होती है। गर्मा गर्म चटनी के साथ खा के आपको मजा आ जाएगा। तो चलिए बना लेते हैं और ये रेसिपी आपको पसंद आएगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। आप सभी का स्वागत है kitchentokitchenpuja में। यहाँ पर मैंने बचा हुआ तहरी यानी कि पुलाव ले लिया था, मिक्स राइस आप बोलते रहेंगे तो बस मिक्स राइस ले लिया है। अक्सर हमारे घर में बच जाता है। इसमें मैंने सोयाबीन, आलू, बीन्स, गाजर, मटर डाले थे, जो कि हम वेजिटेबल्स डाल के वेजिटेबल राइस बनाते हैं ना, सेम वही है। तो अब इसे हम मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसको हम अच्छे से ग्राइंड करेंगे, पीस लेंगे। पानी वगैरह कुछ नहीं डालना है, बस इसे आपको पीस लेना है। तो बस इसे हमने पीस कर रेडी कर लिया है। हल्का सा मोटा रहेगा तो भी चलेगा। अब इसे हम एक बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे और अब इसमें हम डालेंगे बेसन, यानी कि ग्राम फ्लावर जो होता है, चने का, चने को जो पीस के रेडी किया जाता है बेसन, वो डालेंगे हम इसमें तीन चम्मच। एक चम्मच कॉर्नफ्लोर या चावल का आटा डाल दीजिए, एक छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर यानी कि लाल मिर्च पाउडर डालिए और प्याज बारीक कटा हुआ दो से तीन चम्मच इसमें डाल दीजिए और स्वाद अनुसार नमक डाल के अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। नमक डालते टाइम आप ध्यान रखिएगा कि जो हमारा मिक्स वेजिटेबल राइस था उसमें भी नमक था। और बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है, बाइंड कर लेना है, पानी वगैरह इसमें थोड़ा भी नहीं डालना है। तो बस हमने इस डो के डो को जो है रेडी कर लिया है। अगर हाथ में चिपकता है तो थोड़ा सा आप तेल लगा दीजिएगा। अब चकला ले लीजिए और बेलन ले लीजिए। चकले पे थोड़ा सा तेल लगा करके इसे आपको बेल लेना है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, हल्का सा मोटा ही रखना है। तो बस इसे हमने बेल कर रेडी कर लिया है। और अब हम लेंगे चाकू। चाकू में थोड़ा सा आप तेल लगा लीजिए ताकि ये चिपके ना। मैंने तेल नहीं लगाया था इसलिए चिपक रहा था, लेकिन आप तेल लगाएंगे तो बिल्कुल इजीली ये कट होकर रेडी हो जाएगा। चारों तरफ से हम इसे कट कर लेंगे और यहाँ पर हमने स्क्वायर बना लिया, एक चौकोन बना लिया है। बीच में से इसे कट कर लेंगे और छोटे-छोटे या बड़े-बड़े जैसे आपको पसंद हो वैसे आप स्क्वायर इस कट में मतलब कट कर सकते हैं। स्क्वायर या आप चाहे तो इसे गोल गोल भी बना मतलब कट कर सकते हैं, आपके ऊपर है आपको कैसा शेप पसंद है। मैंने इसे स्क्वायर रखा है, चौकोन रखा है और यहाँ पर हमने कट करके रेडी कर लिया है।
तो बस ये तो हमारा जो स्क्वायर शेप है वो मिल गया है। इसे हमें क्रिस्पी बनाना है तो इसके लिए मैंने यहाँ पे सूजी लिया है थोड़ा सा प्लेट में। और अब इस सूजी में हम इसे डीप करेंगे मतलब अच्छे से कोटिंग कर लेंगे। बहुत ज़्यादा भर भर के सूजी नहीं लगाना है, रवा नहीं लगाना है, बस कोट कर लेना है। और बस दोनों हाथों की मदद से जो एक्स्ट्रा इसमें सूजी या रवा लगा है उसे हम निकाल लेंगे ताकि हमारा तेल खराब बिल्कुल ना हो। इसी तरीके से सारे जो हमारे snacks है उन्हें हम इसी तरीके से बनाकर रेडी कर लेंगे। बस आपको लेना है, इसके अंदर हल्का सा प्रेस करना है और चारों तरफ़ से अच्छे से सूजी से इसको कोट कर लेना है। तो बस यहाँ पर हमने सारा जो नाश्ता है उसे बना करके रेडी कर लिया है। तो चलिए अब इसे गर्मा गर्म हम फ्राई करेंगे तेल के अंदर। तेल हमने हाई फ्लेम पे गर्म कर लिया है, एकदम बिल्कुल हाई फ्लेम पे ही इस नाश्ते को हम ना बिल्कुल गर्मा गर्म तेल के अंदर इसे हमने डाल दिया है। और गैस का फ्लेम जैसे कि मैंने बोला हाई है, कुछ सेकंड हम इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे और उसके बाद गैस का फ्लेम हम मध्यम करेंगे, मध्यम आंच पे फिर हम इसे फ्राई होने देंगे। अब हमने गैस का फ्लेम मध्यम कर लिया है। जो ये नाश्ता है, जो snacks है, बहुत ही अच्छे से क्रिस्प हो चुका है, करारा हो चुका है। जैसे आप इसे चलाएँगे ना आपको समझ में आएगा। अब इसे अलटते पलटते हुए दोनों साइड से बढ़िया सा एक सुनहरा कलर आने का इंतजार करेंगे और उसके बाद हम इसे तेल से बाहर निकाल लेंगे, यानी कि पकने के बाद। तो यहाँ पे बढ़िया तरीके से हमारा जो snacks है वो पक चुका है, हल्का सा साइज से बड़ा भी हो चुका है और क्रिस्प भी हो चुका है। तो इसे मैंने निकाल लिया है और अब इस गर्मा गर्म snacks को हम रखते हैं प्लेट में। ये बहुत ज़्यादा गर्म है, मैंने सोचा कि छू के आपको दिखाऊं कैमरे में, लेकिन काफ़ी गर्म था तो मैंने रख दिया। लेकिन बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी रेसिपी है ये, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और एक बार आपने ट्राई कर लिया ना तो जब भी आपके घर में मिक्स वेजिटेबल राइस बचेगा, तहरी बचेगा, पुलाव बचेगा ना, तो आप ज़रूर से इसे ट्राई कीजिएगा। बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत ही क्रिस्पी सा, और बारिश के मौसम में तो मज़ा आ जाएगा खा के। इसे हमने सेजवान चटनी के साथ सर्व किया है। ये ऐसे भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है चाय के साथ शाम को, आप मतलब बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और कैसे लगी हमारी रेसिपी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साइड में जो बेल आइकन है उसे क्लिक कीजिए, उससे आपको हमारे आने वाले सारे वीडियो की सारे रेसिपी की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी। तो thank you so much for watching my recipe.